दोस्तों, आप में से कई लोग अभी भी बिजली का बिल जमा करने के लिए लाइन में लगते हैं, लेकिन यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ऑनलाइन बिल भरने से आपको कितना फ़ायदा है। कहने का अर्थ ये है कि एक तो आप लाइन में लगने से बच जाएंगे और दूसरी बात यह है कि आपको फ़ोन पे से अगर आप बिल का पे करते हैं, Google Pay से करते हैं, पेटीएम से करते हैं, किसी भी अदर प्लेटफॉर्म से करते हैं, यूपीआई से करते हैं, भीम ऐप से करते हैं, तो cashback मिलने की बड़ी संभावना होती है। और कई बार लोग एक लाख रुपए तक Google Pay पर जीते हैं यही बिल पेमेंट और ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के ज़रिए। तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आप भुगतान के लिए हमेशा कैशलेस जो है यूज़ कीजिएगा। पेट्रोल पंप पर पेट्रोल भरवाने के लिए भी हमेशा आप इनका उपयोग कर सकते हैं। अगर आपने फ़ोन पे डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे मैंने लिंक दे दी है, फ़ोन पे आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। Google Pay के लिए भी लिंक आपको नीचे दी है, पेटीएम के लिए, इसके अलावा MobiKwik और भी जितने भी हमारे जो भी यूज़र्स हैं जो अलग-अलग जो कि पेमेंट के वॉलेट हैं, पेमेंट के अलग-अलग यूपीआई जो ऐप हैं, उनको अगर डाउनलोड करना चाहते हैं, भीम को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो सभी के लिए लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से ऑनलाइन बिल आप जमा कर सकते हैं। देखिए, फ़ोन पे, Google Pay, पेटीएम वगैरह इन सब पर ऑप्शन अवेलेबल है रिचार्ज बिल पेमेंट के लिए, तो वो तो आप प्रेफर कर ही सकते हैं। प्लस मैं आपको पहले बताऊंगा कि वेबसाइट से आप किस तरीके से बिल पेमेंट करना है और उसके बाद हम लोग इन पर बात कर लेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको M P C Z type करना होगा और यहाँ पर आप एम पी सी जेड की साइट पर जाएंगे, एम पी सी जेड ऑनलाइन। यहाँ पर मध्य प्रदेश मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड जो है, हमें इसका बिल पे करना है। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं वेबसाइट खुल चुकी है, view and pay your bill ये है यहाँ पर, तो हम इस पर क्लिक करेंगे, view and pay your bill. तो ये देखिए यहाँ पर धीरे धीरे वेबसाइट लोड हो रही है। तो यहाँ पर चूड चूज़ आइडेंटिफायर, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से देखिए ड्रॉप डाउन भी कर सकते हैं, I B R S rural area, account I D urban area. तो मेरे मुझे लगता है कि आपको अकाउंट आईडी यहाँ पर चुनना चाहिए अर्बन एरिया के लिए। तो यहाँ पर हम अकाउंट आईडी टाइप कर देंगे और उसके बाद हम अपना बिल देखेंगे और उसके बाद हम पे के ऑप्शन पर जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अकाउंट आईडी अर्बन एरिया के लिए सिलेक्ट किया है। Account ID urban area select करने से आप जो हैं यहाँ पर ज़्यादातर बिल की डिटेल्स प्राप्त कर सकते हैं। कभी-कभी यहाँ पर हम आई बी आर एस भी सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन जो आप अकाउंट आईडी सिलेक्ट करते हैं उसमें ही आपको आई बी आर एस नंबर डालना है और फिर यहाँ पर गेट बिलिंग डिटेल्स पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों गेट बिलिंग डिटेल्स के बाद आपके सामने account ID, consumer name, consumer address, consumer city, bill month, bill issue date, bill due date, outstanding amount, amount to be paid और मोबाइल नंबर, ये सब आपको शो होगा। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर एंटर कर सकते हैं और पे नाउ के ऑप्शन पर अब हम लोग क्लिक करते हैं।
तो दोस्तों जब आप पे नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर एमपी मध्य क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड ये आ गया है, कितना अमाउंट पे करना है वो यहाँ पर आ गया है। इसके अलावा credit card, debit card, debit card plus ATM pin, internet banking, wallet, cash cash cards, इतने ऑप्शन दिए गए हैं। मतलब कोई भी ऑप्शन आप चुन सकते हैं। लेकिन यहाँ पर हम लोग कैश बैक की बात कर रहे हैं तो आप यहाँ से वॉलेट, कैश कार्ड्स भी चुन सकते हैं। फ़ोन पे, हम लोग यहाँ पर पहले फ़ोन पे इसे करके देखते हैं। तो यहाँ पर आपको मेक पेमेंट पर क्लिक करना है फ़ोन पे वाले ऑप्शन पर। तो ये देखिए यहाँ पर please wait processing your request. तो यहाँ पर पहले हमें दोस्तों यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करना पड़ेगा और एक ओटीपी सेंड करना पड़ेगा। दोस्तों मोबाइल नंबर मैंने एंटर कर दिया है। अब मैं सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करने जा रहा हूँ। दोस्तों मेरे मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ चुका है। अब मैं पाँच नम-, पाँच डिजिट का जो ओटीपी है उसको यहाँ पर एंटर करके लॉगिन करता हूँ। दोस्तों मैंने ओटीपी भी एंटर कर दिया है। अब मैं यहाँ पर लॉगिन कर रहा हूँ और लॉगिन करने के बाद यहाँ से मैं पेमेंट के जो पेमेंट की विंडो है उस पर मैं पहुँच जाऊँगा। दोस्तों अब यहाँ पर आप देख सकते हैं पे का ऑप्शन आ चुका है। फ़ोन पे में मैं लॉगिन कर चुका हूँ और अब मैं यहाँ पर पे नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करने जा रहा हूँ। दोस्तों अब मेरे फ़ोन पे का जो वॉलेट है वहाँ पर एक नोटिफिकेशन आया है, तो मैं उसको पे करने का प्रयास कर रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं कि पेमेंट होता है कि नहीं होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं पेमेंट हो चुका है ऑनलाइन तरीके से और ये देख सकते हैं आप पेमेंट मोड ऑनलाइन। अब मैं यहाँ पर इसको प्रिंट कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर फ़ोन पे की मदद से हमने पेमेंट किया है। बिल्कुल इसी तरीके से आप जो है कंज्यूमर नंबर और आईवीआरएस नंबर वगैरह यूज़ करके ऑनलाइन पेमेंट अदर मेथड से भी कर सकते हैं, जिसमें Google Pay है, फ़ोन पे है, पेटीएम है, जो भी आप जिस भी मेथड से यूज़ करना चाहें, पेमेंट करना चाहें आप कर सकते हैं। लिंक आपको सभी के नीचे दी गई है, अगर आपने नहीं इंस्टॉल किया है तो आप इंस्टॉल कर सकते हैं, बैंक अकाउंट को लिंक कर सकते हैं और पेमेंट बहुत आसानी से कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो अपने दोस्तों के बीच में शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा। Thank you, thank you very much.